हेलो एवरीवन, जो हम रोड की बात करते हैं, हाईवेज की बात करते हैं, एक्सप्रेसवे की बात करते हैं, तो आप Prime Coat के बारे में सुन रहे होते हैं, या फिर आपने कभी अगर रोड बनते हुए देखा है तो आपने इसमें देखा होगा कि हम लोग ब्लैक कलर का चिपचिपा लिक्विड डालते हैं, तो वो क्या होता है। तो जनाब आज के सेशन में हम एज पर मॉर्थ बात करेंगे कि Prime Coat क्या होता है, Prime Coat हम क्यों यूज करते हैं, Prime Coat में हम कौन सा मटेरियल यूज़ कर रहे होते हैं, उसका क्या रेट ऑफ स्प्रे होता है। तो as per MoRTH ministry of road and transport highway हम इसका एनालिसिस कर रहे होंगे। तो जनाब मैं हूं Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर इंजीनियर्स में आप सभी का Reinforce training institute for civil engineers के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूँ। और जनाब जैसा कि आपको पता है कि Reinforce ने अपना एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया है और आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो आप क्या कर रहे हैं, गूगल प्ले स्टोर पर जाके आप हमारा एप्लीकेशन Reinforce को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको एज पर नीड और as per demand of construction industry 18 plus professional courses मिल रहे होंगे एक अफोर्डेबल फीस में, जिसके थ्रू आप अपनी स्किल को एनहेंस कर सकते हैं, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में एक नया मुकाम हासिल कर सकते हैं। अब हम अपने मुद्दे की बात करते हैं कि Prime Coat क्या होता है। तो जनाब Prime Coat आपका लो विस्कोसिटी का लिक्विड Bituminous मटेरियल होता है, जिसको हम डब्ल्यूएम की सरफेस के ऊपर यूज़ करते हैं। मीन्स जो आपकी वाटर मिक्स मैकेडम की जो लेयर होती है उसके ऊपर हम Prime Coat का स्प्रे करते हैं। अब होता क्या है, जो आपका Prime Coat होता है वो हम फ्लेक्सिबल पेमेंट में यूज़ करते हैं। तो फ्लेक्सिबल पेमेंट में सबसे पहले आपकी सबग्रेड की लेयर आती है, उसके बाद आपकी जीएसबी की लेयर आती है जिसको आप ग्रेनुलर सब बेस बोलते हैं, और उसके ऊपर हम लोग डब्ल्यूएम की लेयर डालते हैं जिसको आप वाटर मिक्स मैकेडम बोलते हैं। तो डब्ल्यूएम की लेयर के जस्ट ऊपर हम लोग Prime Coat का स्प्रे कर रहे होते हैं, वो भी आपका 24 आवर्स पहले होता है, जो आपकी Bituminous मिक्स की लेयर होती है उसको डालने से पहले। जो आपका Bituminous मिक्स है जिसमें आपकी डीबीएम की लेयर आती है, डेंस बिटुमिनस मैकेडम है, उसको 24 आवर्स पहले हम लोग Prime Coat का स्प्रे कर रहे होते हैं। अब हम Prime Coat का स्प्रे करते क्यों हैं, ये मुद्दे की बात है। तो जो आपका डब्ल्यूएम की सरफेस होती है उसमें क्या होता है, स्मॉल स्मॉल वॉइड्स होते हैं, स्मॉल स्मॉल पोर्स होते हैं, जिसमें आपका कैपिलरी एक्शन के थ्रू पानी ऊपर आ रहा होता है। तो उस पानी को रोकने के लिए कि आपका पानी कैपिलरी एक्शन के थ्रू ऊपर ना आए, हम Prime Coat का स्प्रे करते हैं। तो Prime Coat आपका क्या करता है, डब्ल्यूएम की सरफेस में जो स्मॉल स्मॉल वॉइड्स हैं, जो आपके पोर्स हैं, उसको फिल कर देता है, उसकी वाटर टाइटनिंग कर देता है। एक तरह से आपका Prime Coat डब्ल्यूएम की सरफेस की वाटर प्रूफिंग कर रहा है ताकि पानी ऊपर ना आए। यदि आपका पानी कैपिलरी एक्शन के थ्रू ऊपर आएगा तो जो आपकी पेमेंट की जो लेयर्स हैं, जैसे आपका डीबीएम है, डेंस बिटुमिनस मैकेडम है, आपका Bituminous कंक्रीट है, वो आपका ख़राब हो जाएगा, आपकी जो पेमेंट है वो आपकी फेल हो जाएगी। तो आपका Prime Coat डब्ल्यूएम की सरफेस के ऊपर स्प्रे हो रहा है, उसकी वाटर टाइटनिंग हो रही है। जैसे हमारी जो स्किन होती है, स्किन में क्या होता है, स्मॉल स्मॉल पोर्स होते हैं जिसके थ्रू हमारा पसीना बाहर आ रहा होता है। तो सेम तरीके से आपकी डब्ल्यूएम की सरफेस होती है, इसमें स्मॉल स्मॉल पोर्स होते हैं, वॉइड्स होते हैं, जिसके थ्रू आपका पानी ऊपर आता है। तो उस पानी को रोकने के लिए हम लोग क्या करते हैं, Prime Coat का स्प्रे करते हैं, जो कि उसको फिल करने का काम करता है ताकि पानी आपका ऊपर ना आ पाए। बहुत सारे इंजीनियर्स ये सोच रहे होते हैं कि जो हमारा Prime Coat होता है वो बाइंडिंग के लिए यूज़ होता है। जनाब आपका जो Prime Coat है वो बाइंडिंग के लिए यूज़ नहीं होता है, वो आपका जो डब्ल्यूएम की सरफेस में स्मॉल स्मॉल वॉइड्स हैं उसको फिल करने के लिए होता है।
अब मुद्दे की बात यह है कि Prime Coat में हम कौन सा प्राइमर यूज़ करते हैं, कौन सा हम बिटुमिन यूज़ करते हैं। तो Prime Coat में हम ऐसे प्राइमर आपका बिटुमिन यूज़ कर रहे होते हैं। बिटुमिन में भी हमारे पास दो बिटुमिन होते हैं, एक आपका बिटुमिन इमल्सन होता है और दूसरा आपका कट बैक बिटुमिन होता है। हम दोनों यूज़ कर सकते हैं। अगर हम बिटुमिन इमल्सन की बात करें तो बिटुमिन इमल्सन में हम लोग एस एस वन ग्रेड का बिटुमिन यूज़ कर रहे होते हैं, जिसको स्लो सेटिंग बोलते हैं। और बिटुमिन इमल्सन का जो रेट ऑफ स्प्रे होता है वो आपका जीरो पॉइंट सेवन से लेके आपका वन के जी पर मीटर स्क्वायर होता है। रेट ऑफ स्प्रे का क्या मतलब है कि आप कितनी क्वांटिटी में कितना एरिया कवर कर सकते हैं। तो जो आपका बिटुमिन इमल्सन है उसका रेट ऑफ स्प्रे क्या है, जीरो पॉइंट सेवन से लेके आपका वन के जी पर मीटर स्क्वायर। मीन्स यदि आपके पास सात सौ ग्राम बिटुमिन इमल्सन है तो उससे आप रोड का एक मीटर स्क्वायर एरिया कवर कर सकते हैं। तो इसके थ्रू आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपका कितना लंबा चौड़ा रोड है, इसमें हमारा कितना बिटुमिन इमल्सन लगेगा, तो इसका आप प्रॉपर एनालिसिस कर सकते हैं। जो हमारा नेक्स्ट है वो क्या है आपका कटबैक बिटुमिन। तो कटबैक बिटुमिन में हम लोग एम सी थर्टी यूज़ कर रहे होते हैं, जिसको मीडियम क्यूरिंग बोलते हैं, medium curing cutback bitumen M C thirty. तो इसका जो रेट ऑफ स्प्रे होता है वो आपका जीरो पॉइंट सिक्स से लेके जीरो पॉइंट नाइन के जी पर मीटर स्क्वायर होता है। यदि आपके पास जीरो पॉइंट नाइन के जी या फिर बोलें आप नौ सौ ग्राम कटबैक बिटुमिन है तो आप रोड का एक मीटर स्क्वायर एरिया कवर कर सकते हैं। तो ये हो गया इसका डिटेल। अब बस आपको ध्यान ये रखना है कि जो आपका Prime Coat है वो आपका बिटुमिनस मिक्स की जो लेयर है, जैसे डीबीएम वगैरह है, डेंस बिटुमिन मैकेडम है, तो उसके एक दिन पहले डालना है ताकि उसका प्रॉपर तरह से क्यूरिंग हो सके। और जब आप Prime Coat डालें तो ये बिल्कुल अच्छे से देख लेना है कि जो आपकी डब्ल्यूएम की सरफेस उसको प्रॉपर तरह से अब्जॉर्ब कर रही है कि नहीं कर रही है। Prime Coat आपका डब्ल्यूएम की सरफेस के ऊपर सरफेस रन ऑफ नहीं होना चाहिए, उसका प्रॉपर तरह से पेनिट्रेशन होना चाहिए। एटलीस्ट जो आपका Prime Coat है वो आपकी डब्ल्यूएम की सरफेस में आठ से दस एम पेनिट्रेट होना चाहिए ताकि उसके जो वॉइड्स हैं वो प्रॉपर तरह से फिल हो जाएं, उसकी प्रॉपर तरह से वाटर टाइटनिंग हो जाए, ताकि आपका जो पानी है वो कैपिलरी एक्शन के थ्रू ऊपर ना आ पाए और जो आपकी पेमेंट की लेयर है वो आपकी सेफ रहें। आई होप कि जनाब आपको ये समझ में आया हो कि Prime Coat क्या होता है और Prime Coat को हम क्यों यूज़ कर रहे होते हैं, इसमें कौन सा मटेरियल यूज़ कर रहे होते हैं। अगर जनाब आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप Reinforce को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी तरह से आपको एज पर नीड और as per demand of construction industry quality content मिलता रहेगा। Thank you so much and see you in next video.